देखे, Power BI में Power Query Editor के प्रूब आपो निकालेंगे, जैसे email ID दिया हुआ है तो उसमें domain name, domain name क्या होता है? जो add the rate और .com के बीच में होता है, वो domain name कहलाता है, तो इसको निकालने के लिए, अगेन हम add column में जाएंगे, extract करेंगे, और text between delimiter को करेंगे, तो start delimiter क्या होगा, add the rate, end क्या होगा, .com, यह दो नहीं चाहिए, इसकी बीच क्या चाहिए, okay, okay कर देंगे, तो देखिए हमारे पास यह domain का नाम आ गया, इसको हम नाम चेंज कर सकते हैं, okay, इस तरी के सब्सक्राइब, domain name आ गया, thank you,